एक देशक से अधिक समय से सेंट्रल युनिवस्टी का संचालन किया जा रहा है लेकिन अभी तक इसका स्थाई केमपस नहीं बन पाया है सीउ को लेकर ABPP के चलन दरमशाला आंदोलन में सैंक्रो कारे करता उम्रे ABPP ने सीउ कैमपस से कच्यारी अटा तक रैली निकाली वहीं जरकार को चेता है कि यदि सीउ साई कैमपस निर्मान की और कदम नहीं उठाये गए तो चलन दरमशाला की तरश पर ABPP चलो शिमला और चल निर्मान को लेकर केंदरबो परदेश सरकार सहित सीउ परशासन के खिलाब जम कर नारिवाजी भी की ABPP के प्रांत मंत्री राहुल राना ने कहा कि सीउ के स्टूडेंट्स मूलबूत्स विदाओं के अबाब में पढ़ने को मजबूर हैं शिला नियास के नाम पर स्टूडेंट्स को गुम्रा करने का प्रयास किया जा रहा है जिसके बिरोद में ABPP आंदोलन रत है सीउ के स्टाई कैंपस को लेकर आज चलो धरमशाला आंदोलन शिरुप किया गया है सरकार ने अदिशेग्र इस और कदम ना उठाये तो चलो धरमशाला के बाद चलो शिमला और चलो दिल्ली तक आंदोलन के लिए ABPP मजबूर होगी धकोस लिबाजी नहीं चलेगी सरकार कोई भी हो ABPP चात्र हित की मांगों को उठाता रहा है और आगे भी उठाता रहेगा पडेश के राजेपाल बंडारू दतत्रे ने धरमशाला में जिलापर में संचालित योजनाव सहित बिकास कारें की स्मिक्षा की DC कारेले में आयोजित बैटक की अधिक्ष्ठा करते हुए राजेपाल ने कहा की नावचार के माधियम से कांगरा जिला को नशामुक्त और आधर्श जिला बनाएंगे उनने कहा की जिला में जो भी योजनाए चल रही है उनकी रिपोर्ट अच्छी है विविन भिवागों के बरिष्ठ अधिकारियों से की बिकास योजनाओं पर चच्चा कौनसी योजनाए चल रही इसके बारे में जानकारी ली तथा योजनाओं की स्मिक्षा कर अधिकारियों से फीडबैक भी ली पदेश के राजेपाल बंडारो दततरे ने कहा कि दरमचाला में विविन भिवागी अधिकारियों से बैटकी है जिसमें विविन योजनाओं की स्मिक्षा की गई है विशेश कर प्रकृतिक खेती और सिंचाई योजना शिक्षा में क्वालिटी एजुकेशन सरकारी स्कूल में उन्नत शिक्षा के लिए क्या क्या जा रहा है हेल्थ डिपार्टमेंट में हिमकेर योजना का काफी लोग लाब ले रहे हैं मैंने अधिकारी को कहा कि नावचार के माध्यम से हम कांगडा जिला को अधर्श जिला बनाना चाहेंगे और नशामक कांगडा जिला बनाना चाहेंगे जिला कांगडा में क्या क्या चल रहा है और कैसे चल रहा है इसकी रिपोर्ट अच्छी है प्रडेश ब केंदर सरकार से जो पंडिंग के इश्यू है उनके बारे में भी जर्चाल की गई के भ्यान दर्ज नहीं हो सके क्योंकि ADC वर जिला पंचयत अधिकारी अचानक को लेकर आयोजित प्रैटिक में चाना पड़ा जिला पंचयत अधिकारी अचानी कुमार ने बताया कि इन लोगों को आज बुलाया गया था लेकिन अचानक से विशेश बैटर का आयोजिन होनी के कर्ण पेशी को अनिशित ताल के लिए परस्ताबित कर दिया उन्होंने कहा कि इस मामले में जल्द ही नहीं तिथी निर्दारित कर तलब किया जाएगा गौर रहे कि पिछले एक वर्ष पूर शिकायत करताओं करमचन, ब्रिज मोहन स्वरन कुमार, बिजे कुमार, सहित करीवन छे दर्जन लोगों ने एक साल पहले जिला दिस कांगला, जिला पंचायत अधिकारी बो बीडियो फतेपुर को, पंचायत खटियार में प्रती पर कर अपने चहितों को फायदा पहुचाया था, जबकि मन्रेगा में फरजी हाजनिया लगाने की लिख्थ शिकायत की थी, इन सभी की पंचायत नरिक्षक द्वारा की के जांश के उपरांत कई तथेवी सामने आये थी, जिस पर कारेवाई करते हुए, जिला पंचायत अधि के दोरान मुख्यों मंतरी से किय थी, जिस पर मुख्यों मंतरी ने जांश करने के अदेश दिये थे, शिकायत करताओं का आरोप है कि कारन बताओं नोटिस के बात बीडियो फत्यरपुर्वन ने शिकायत करताओं की गैर हाजरी में पंचायत प्रदान का बचाप करते कि पंचायत में महिला परदान का पती अक्सर ही अपनी मर्मानी करता है